हेलो एवरीवन तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही हेल्दी और यूनिक से नाश्ते की recipe जो सिर्फ दो बूंद ऑयल में बनकर रेडी होगा। सूजी और आलू से बना हुआ नाश्ता है तो बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। अचानक में हमारे घर जब भी कोई मेहमान आते हैं तो हम सोचते हैं क्या बनाए जो झटपट बन जाए और टेस्टी भी हो। तो ये सिर्फ दस मिनट में बनकर रेडी होगा। साथ में मैं आपको बहुत ही चटपटी और चटाकेदार एक पुदीने की चटनी की भी recipe दूँगी। तो अगर आपको मेरी recipes पसंद आती है तो ज़रूर मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करना टोटली फ्री है। तो सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे, गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे। तो यहाँ पर हम नॉन स्टिक की कढ़ाई लेंगे और उसमें डालेंगे 200 ग्राम सूजी। तो हमने एकदम बारीक वाली सूजी इस्तेमाल करनी है और इसे हम थोड़ा सा सेक लेंगे, ज़्यादा नहीं सेकना हमें, सिर्फ पाँच से सात मिनट सिर्फ सूजी गर्म हो जाए और खिली खिली हो जाए, तो बस इतना ही हमें सेकना है। सिर्फ यहाँ पे तीन से चार मिनट हो चुके हैं और यहाँ पर हमने सूजी को सेक करके रेडी कर लिया। अब इसे एक बोल लेंगे और इसमें सूजी को निकाल लेंगे। अब हमारा सेकंड स्टेप, वही कढ़ाई हम गैस पर रखेंगे, उसमें दो कप वाटर लेंगे। बहुत सिंपल और आसान मेजरमेंट है। अगर आप एक कटोरी का नाप ले तो भी चलेगा। एक कटोरी सूजी तो दो कटोरी वाटर। हमने एक कप सूजी लिया तो दो कटोरी, दो कप हम वाटर लेंगे। इसमें वन टीस्पून ज़ीरा डालेंगे, सॉल्ट डालेंगे हाफ़ टी स्पून। अब यहाँ पर डालेंगे हाफ़ टी स्पून जो है तो हल्दी पाउडर। इसमें डालेंगे वन टीस्पून चिली फ्लेक्स। आपके पास में चिली फ्लेक्स ना हो तो हरी मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं। टू टेबल स्पून डेसिकेटेड कोकोनट लेंगे, जो नारियल का बुरादा होता है ना वो लेंगे। बहुत ही बढ़िया इसमें टेस्ट आता है। इसमें वन टीस्पून लहसुन अदरक का ताज़ा पीसा हुआ पेस्ट लेंगे। अब इन सारी चीज़ों को बढ़िया तरीके से मिक्स करेंगे और इसमें बढ़िया तरीके से बॉईल आने देंगे। बॉईल आने के बाद में हम क्या करेंगे, एक कच्चे आलू को हमने छील लिया और उसे इस तरीके से जो बारीक शेडर होता है ना उसे शेड करके पानी निथार लिया। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं हमें रखना है, एकदम अच्छे तरीके से पानी को निथार लेना है और एकदम जो बारीक वाला शेडर होता है ना वो वाला इस्तेमाल हमें करना है। अब आलू का शेड भी हमने इसमें डाल दिया। अब धीरे धीरे करके सूजी इसमें डालेंगे। तो जिसको प्रैक्टिस है वो एक साथ में भी सूजी डाल सकते हैं और जो बिगनर है वो धीरे धीरे करके डालें, क्योंकि इसमें लम्स बहुत जल्दी सूजी में पड़ जाते हैं। तो बहुत ही सिंपल और आसान मेजरमेंट है। इसे कोई बिगनर भी अगर पहली बार भी कोई कुकिंग कर रहा होगा ना वो भी बनाकर रेडी कर लेगा। तो इस तरीके से इसमें सूजी हम डालेंगे और फिर अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। नॉन स्टिक की कढ़ाई है तो बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। अगर नॉर्मल कढ़ाई है तो थोड़ा जो कढ़ाई के तले को ये चिपक जाता है। अब गैस बंद कर देंगे। सिर्फ दो मिनट ही गैस चालू रखा था हमने। अब वो जो बैटर है हमारे नाश्ते का उसे ठंडा होने देंगे, तब तक ही हम अपनी बढ़िया चटनी बनाएंगे। उसके लिए फोर टेबल स्पून जो है ना तो धनिया लेंगे, टू टेबल स्पून मिंट यानी पुदीना लेंगे, दो से तीन हरी मिर्च लेंगे, आधा लेमन लेंगे यानी लेमन का रस लेंगे उसके बीजे निकाल कर, वन टीस्पून जो है तो ज़ीरा लेंगे, टेन पीसेस लहसुन के लेंगे, नमक अपने स्वाद के अनुसार लेंगे और वन टीस्पून चीनी लेंगे। नमक डालते और चीनी डालते हुए थोड़ी सी क्लिप हमसे मिस हो गई थी, ज़रूर आप इसमें इस्तेमाल करें और अच्छे से मिक्सी में पीस लेंगे। तो यहाँ पर हमारी चटपटी जो चटनी है वो भी रेडी है। इसे अब हम साइड में रख देंगे। अब जो हमने सूजी का और आलू का मिक्सचर बना कर रखा है ना तो उस वो भी अच्छे तरीके से ठंडा हो चुका है। अब हाथ को ऑयल लगाएंगे या तो वाटर लगाएंगे तो इसके छोटे छोटे से बॉल्स बनाकर रेडी कर देंगे। तो आपको साइज़ जो भी पसंद हो या शेप जो भी पसंद हो आप आपके हिसाब से बना सकते हैं। हम इस तरीके से छोटे छोटे जो मोतीचूर का छोटा लड्डू होता है ना उस साइज़ के उस शेप के हम बना करके रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर जो है तो हम सारे लड्डू बनाकर रेडी कर लिए हैं और इसे भी साइड में रख देंगे। अब हम क्या करेंगे, गैस ऑन करेंगे, गैस पर एक पैन रखेंगे, इसमें वन से टू टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। यहाँ पर ऑयल की क्वान्टिटी आप आपके हिसाब से कम या ज़्यादा सेट कर सकते हैं। चाहते हो तो हाफ टी स्पून ऑयल में बनाकर रेडी कर सकते हो। यहाँ पर वन टीस्पून ज़ीरा डालेंगे, हाफ टी स्पून मस्टर्ड डालेंगे, टू टेबल स्पून सफ़ेद तिल डालेंगे। बहुत ही यूनिक और बढ़िया इसमें फ्लेवर आता है और एकदम गैस को स्लो फ्लेम पर रखना है क्योंकि ये जल जाता है जल्दी से। अब इसमें लाल जो लाल वाली जो मिर्च होती है ताज़ी लाल मिर्च, तो वो डालेंगे हम दो चॉप करके। अगर आपके पास में ये ना हो तो दो चॉप हरी मिर्च भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। टू टेबल स्पून भर का एकदम बारीक कटा हुआ हम धनिया डालेंगे इसमें, बहुत ही बढ़िया धनिया का भी फ्लेवर आता है। कड़ी पत्ता डालेंगे खूब सारा, जिससे बहुत अच्छा एक यूनिक फ्लेवर आएगा। इन सारी चीज़ों को स्लो फ्लेम पर बढ़िया चटकने देंगे। अगर हम फुल फ्लेम करेंगे ना बहुत जल्दी ये जल जाते हैं। अब जो हमने nasta बना करके रेडी रखा है ना, यानी जो बाउल्स बना कर रखे हैं ना रेडी, वो इसमें डाल देंगे हम। और डालने के बाद में अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लेंगे ताकि जो सफ़ेद तिल है, ज़ीरा राई है, ये पूरा जो बॉल से कोट कर ले। बहुत ही अच्छे तरीके से कोटिंग हो जाती है और ये देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। तो खाने में आप सोचिए कितने ज़्यादा अच्छे लगेंगे और बहुत ही हेल्दी है, ज़्यादा ऑयल भी इस्तेमाल नहीं करना पड़ता। आपको अगर इससे भी कम ऑयल इस्तेमाल करना है तो आपके हिसाब से कम भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि नॉनस्टिक की पैन होता है ना तो उसे बिल्कुल भी nasta चिपकता नहीं है। हमने थोड़ा ज़्यादा ऑयल इस्तेमाल किया है। यहाँ पर बढ़िया तरीके से हम सारे बॉल्स को पकने देंगे। स्लो फ्लेम पर थोड़ी देर हम इसे पकने देंगे ताकि जो ऊपर की लेयर है एकदम क्रिस्पी बन जाए। तो लीजिए गाइस, यहाँ पर बहुत ही बढ़िया और यूनिक सा suji aur aalu से बनने वाला बहुत ही कम ऑयल में nasta रेडी है। चाहे हमें बच्चों को टिफ़िन में देना हो, चाहे कोई हमारे घर पे मेहमान आ जाए अचानक में और हम सोचते हैं कि ऐसा क्या बनाएं जो झटपट भी बन जाए और बच्चों के टिफ़िन में भी काम आ जाए और मेहमानों को पसंद आए, तो ज़रूर इस recipe को आप ट्राई कीजिएगा। और आप जब भी ये recipe बनाएंगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये यूनिक से नाश्ते की recipe कैसी लगी। I hope guys आपको ये recipe पसंद आई हो। अगर आपको ये recipe पसंद है तो प्लीज़ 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 लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। साइड में जो बेल बटन आता है ना उसको ऑल पर क्लिक कर देना ताकि आने वाले हर नई-नई unic recipes का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो वॉच करने के लिए शुक्रिया गाइस। अल्लाह हाफिज़।